Toilet या bathroom बनाने वक्त कुछ गलतियां अक्सर हम कर देते हैं जिनके बाद में हमें जीवन भर पछताना पड़ता है। इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे। हमारा इसका पार्ट वन है जिसे आप देख सकते हैं। डोर एवं विंडो, विंडो हमेशा दो फीट की लगवाएं, सात फीट से ऊपर ही रखें ताकि प्राइवेसी बनी रहे। दरवाज़ा लगाते समय आप ध्यान रखें वॉश बेसिन से दरवाज़ा टकराए नहीं और पी वी सी दरवाज़ा ही लगाएं ताकि पानी से खराब ना हो सके। संकीर्ण संकीर्ण का प्लास्टर एवं वाटरप्रूफिंग जरूर करें और पी वी सी फिटिंग कर उसके अंदर मटके फिलिंग करें ताकि मलबा एवं कचरा ना भरें, ताकि लोड ना आए और सीलन भी ना आए। वीडियो bathroom फिटिंग कर उसका एक वीडियो बना ले ताकि प्लास्टर के बाद आपको पता चल सके फिटिंग कहाँ कहाँ हो रखी है, इसके लिए एक्स्ट्रा तोड़फोड़ करना ना पड़े। फ्लोरिंग फ्लोरिंग करने से पहले सभी पी वी सी एवं नल की फिटिंग कर लेवें और प्लम्बर को प्लिंथ बीम ना तोड़ने दें, नहीं तो भवन कमज़ोर होगा। दीवार, bathroom की दीवार नौ इंच की रखें जिस पे आप नल एवं गीजर लगाना चाहेंगे। चार इंच की दीवार पर आप ज़्यादा लोड नहीं दे सकते। डी फोर फ्लश सीट, इस सीट पे दो प्रकार के फ्लश होते हैं ताकि आप यूज करते समय तीन लीटर छः लीटर का यूज करें ताकि आपको पानी की बचत हो सके। एंड कैप, पाइप में फिटिंग करते वक्त सारी फिटिंग होने के बाद एंड कैप जरूर लगाएं ताकि कोई कचरा पाइप में ना जाए। टंकी, छत पर टंकी रखकर सभी bathroom की फिटिंग कर आप उसमें जोड़ देवें और पानी की सप्लाई कर देखें कि कोई सीलन या लीकेज तो नहीं, यदि है तो उसे तुरंत करें, अन्यथा टाइल लगाने के बाद तोड़ना बहुत महंगा पड़ेगा। एसेसरीज, bathroom फिटिंग की वीडियो की सहायता से आप सभी कार्य पूर्ण होने के बाद आप एसेसरीज लगवा लें ताकि बाद में bathroom यूज़ करते वक्त आपको दिक्कत नहीं आए। एग्जॉस्ट फैन, एग्जॉस्ट फैन ज़रूर लगाएं ताकि बार बार या अधिक लोग इस्तेमाल करने से टॉयलेट में बदबू ना आए और घर के अंदर बदबू ना आए। वॉश बेसिन, वॉश बेसिन में गर्म ठंडा दोनों का कनेक्शन करवाएं ताकि सर्दियों में आपको दिक्कत ना आए। गीजर, गीजर हमेशा टाइल से ऊपर ही लगवाएं, यानी कि सात फीट ऊपर लगाएं ताकि उसकी फिटिंग अच्छी तरीके से हो सके। ये थी कुछ जानकारियाँ bathroom बनाते वक्त ध्यान रखें। इस तरह के और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल पर विजिट करें, वीडियो को लाइक शेयर कर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। जय हिंद साथियों।